Hello friend, welcome to export import learning channel. आज के सेशन में हम जानेंगे reason to enter in international business, यार we can say why export is important. ठीक है, हमें international market में अपने प्रोडक्ट को क्यों लॉन्च करना चाहिए और एक एक्सपोर्ट कितना ज़रूरी है, एक्सपोर्ट करने से हमें क्या-क्या बेनिफिट मिल सकते हैं, तो वो इस सेशन में समझेंगे। तो शुरू करते हैं सेशन को। Domestic markets constraint, domestic market में क्या-क्या रुकावटें आ जाती हैं उसकी वजह से हमें International Business में जाना चाहिए। तो फर्स्ट है स्मॉल साइज ऑफ market. जब हमारा market बहुत छोटा है, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, जो एक्सेस प्रोडक्शन होगा हमारा वो हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे कोई कंट्री बहुत छोटी है और वहाँ की जो पॉपुलेशन ही भी बहुत कम है, लेकिन वहाँ पे आप जो प्रोडक्शन करो जिस गुड का, गुड्स का, वो वहाँ पे बहुत कम कंज्यूम हो रहा है, तो जो एक्सेस प्रोडक्शन है वो आप you can export from your country. Second है recession in the domestic market. जब domestic market में मंदी चल रही हो, ठीक है, तो उस केस में भी हम अपने गुड्स को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। Saturated और decline स्टेट, जब, जब आपका प्रोडक्ट decline स्टेट में चला गया हो या पिक पॉइंट पे चला गया हो कि हाँ अब ये फाइनली decline स्टेट में प्रोडक्ट, तो उस केस में जैसे क्या करेंगे, हम अपने प्रोडक्ट को बाहर की कंट्री की तरफ ले जाएंगे, तो फिर आपकी इस पर भी एक्सपोर्ट में ये फिर से आपका जो कंपनी का जो डाउनवर्ड था वो अपवर्ड हो जाएगा बिजनेस। ओके, तो ये भी एक पॉइंट है जिससे हम कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल के लिए किसी कंट्री में बस रेट डाउन हो गई तो वहाँ पे जो बेबी प्रोडक्ट होंगे उनकी सेलिंग कम हो जाएगी, तो ये, ये इसका एग्जांपल है। अगर हम बात करें स्केल एंड इकोनॉमी की, तो स्केल एंड इकोनॉमिक्स की बात करें तो जो आपका जो कॉस्ट है, पर यूनिट कॉस्ट है, अगर आप एक्सपोर्ट करोगे तो क्या होगा, पर यूनिट कॉस्ट में प्राइस कम आएंगे। जैसे प्रोडक्शन में आपको एक, फॉर एग्जांपल एक बाइक बनाने में आपको वन थाउजेंड रुपीज़ लगते हैं, लेकिन जब आपका प्रोडक्शन में प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो फिर क्या होगा, फिर जो पर यूनिट कॉस्ट वो कम होती जाएगी। ठीक है, आगे की बात करें तो पहले जैसे स्केल इकोनॉमिक्स की बात करें तो हुआ क्या था, जब जब Coca Cola ने अपना बिजनेस सेटअप किया international, तो Pepsi ने भी उसके साथ साथ किया, क्योंकि उसको लग गया था कि ये एक वास्ट market में हमारा प्रोडक्ट ऐसा है कि हम इसको कर सकते हैं, तो उसको देख के हमने किया। तो ये एक, एक स्केल इकोनॉमिक्स का एग्जांपल है। ठीक है, समटाइम जब हमारा एक ये भी रीज़न है कि सब जब हमारा जो प्रोडक्शन कैपेसिटी वो एक्सेस मात्रा में हो जाती है तो हम इसको भी फिर एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है, ये भी एक पॉइंट है। तो ये रीजंस हो गए आपके small size of market, recession the domestic market, saturated or decline state of the domestic market, scale economic, ठीक है। ये एग्जांपल हो गए कि हमें हमें हमारे domestic market में क्या क्या कंस्ट्रेन आ सकते हैं जिसकी वजह से हमें अपने प्रोडक्ट को बाहर ले जाना चाहिए। नेक्स्ट है government policy and regulations. Okay, government policy and regulations also motivate to firm internationalize. जो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज है वो हर कंपनी को बोलती है कि आप भाई इंटरनेशनलाइज पे जाओ, क्योंकि अगर आप इंटरनेशनलाइज पे आपके प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करोगे तो इससे फॉरेन करेंसी आएगी और हमारे देश की इकोनॉमी बढ़ेगी, तो ये मोटिवेट करती है। तो किस प्रकार से करती है? गवर्नमेंट में impose certain restriction on further growth of capacity expansion firm, okay, in domestic market. क्या करती है कि अगर आप domestic market में अपना प्रोडक्ट बना रहे हो तो गवर्नमेंट एक रिस्ट्रिक्शन लगा देती है, ठीक है। तो रिस्ट्रिक्शन लगा देने से क्या होगा, उसको उन रिस्ट्रिक्शनों को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। Just like to achieve certain social objective, जैसे आपको कुछ सोशल फेयर वेलफेयर के काम करने पड़ेंगे, गरीब बच्चों के स्कूल खोलने पड़ेंगे, या फिर आपको कहीं पे डोनेशन देना पड़ेगा, इस टाइप की एक सर्टेन ऑब्जेक्टिव लगा देंगे। But there no there not may be any such restriction on the investing in overseas. तो फिर गवर्नमेंट ये भी आपको साथ साथ बताती है कि अगर आप एक्सपोर्ट करोगे तो ये रिस्ट्रिक्शन सारे नहीं लग, नहीं लगाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये भी एक गवर्नमेंट की तरफ से एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए एक पॉलिसी है, ठीक है। और इसके अलावा गवर्नमेंट क्या क्या बेनिफिट आपको देती है, कैसे कैसे हेल्प करती है। For example India units stabilize in the export processing zone and hundred percent export oriented units to get excise and other tax benefit to have export their production compulsory, ठीक है। गवर्नमेंट इन अलग से जो जो ब्रांचेस होती हैं इनकी एक्सपोर्ट की ऑर्गेनाइजेशन होती है, तो ये भी यहाँ पे बनाती है, जैसे जोन वाइज बना दिया कि ये सिर्फ एक्सपोर्ट बनेगा यहाँ पे, इस कम इस वाले जोन में आपका हंड्रेड परसेंट एक्सपोर्ट प्रोडक्ट बनेगा। तो इन पे भी इतने बेनिफिट देती है, जैसे एक्साइज में बेनिफिट दे दिया, टैक्स में बेनिफिट दे दिया। तो इससे क्या होगा कि लोगों के आ, लोगों को लगेगा कि हाँ एक्सपोर्ट करने से काफ़ी फ़ायदे हैं, तो वो फिर एक्सपोर्ट की तरफ आएँगे। तो गवर्नमेंट की पॉलिसी के अकॉर्डिंग भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बात करें ग्रोथ ऑफ ओवरसीज़ market, ठीक है, तो जैसे कि ओवरसीज़ market में हमने देखा जिस जितनी बड़ी कंट्री होगी वहाँ की जितनी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी वहाँ की इनकम ग्रोथ फास्ट होगी, तो उस बेस पे आप, आपका प्रोडक्ट ज़्यादा होगा। फॉर एग्जांपल हम बात करें छोटे कंट्री की, तो छोटे कंट्री में आपका प्रोडक्ट चलेगा, लेकिन इतनी ग्रोथ आपको नहीं मिल पाएगी जितनी कि international market में मिलती है। फॉर एग्जांपल आप अगर चाइना और इंडिया जैसी कंट्री की बात करें तो यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, जिसके कारण फाइनली आपका प्रोडक्ट धीरे धीरे चल ही जाएगा। ठीक है, तो हर आदमी हर कंट्री यही चाहती है कि बड़ी कंट्री में प्रोडक्ट को लॉन्च करे। ठीक है, वहाँ पे क्या कि पॉपुलेशन रेट ज़्यादा है प्लस उनकी इनकम भी ज़्यादा है, क्योंकि कंपनी जो कंट्रीज़ है वो डेवलपिंग कंट्री में आ रही हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है आपका इंक्रीज प्रोडक्टिविटी। ठीक है, अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए भी आप international market में एंटर कर सकते हैं। तो increase productivity is necessary for the ultimate survival of the firm. ठीक है, प्रोडक्टिविटी मीन्स कि आपके जो जो गुड प्रोडक्ट हैं उसकी क्वालिटी बढ़ाने के लिए, उसको क्वालिटी आपको बढ़ाना ही होगा। आज आज के इस टाइम में आपकी एक कंपनी को सर्वाइव करने के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आपका प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा होना चाहिए। ठीक है, this itself may lead the company increase the productions and then seek the export. इस प्रकार से जब आपका प्रोडक्ट एक इफिशिएंट प्रोडक्ट बन जाता है तो आप एक international market में अपने प्रोडक्ट को लॉन्च कर सकते हो। तो ये भी एक रीज़न हो सकता है कि आप एक्सपोर्ट, आपका प्रोडक्ट बहुत अच्छा है जिससे आप बाहर अपने प्रोडक्ट को कंपटीशन में international market में ला सकते हो। ठीक है, फॉर एग्जांपल हम Coca Cola की बात करें तो Coca Cola का जो एट्टी परसेंट प्रॉफिट है वो International Business से ही आता है। तो समझ सकते हो आप कि कितना इंपॉर्टेंट है international market. Okay, relative profitability. ठीक है, तो international business could more profitable than domestic market. हाँ, it is very important क्योंकि जब हम domestic market में जो हमारा टारगेट कस्टमर है वो उसकी जो क्वांटिटी है वो कम है, डिमांड कम है, बट आप International Business की बात करें तो वहाँ पे बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारी कंट्री वाइज होते हैं, तो वहाँ पे डिमांड ज़्यादा होगी। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट है कि आप आपका प्रॉफिट आपका international market में डोमेस्टिक से काफ़ी ज़्यादा आएगा। जब आप एक्सपोर्ट करोगे तो इससे आपकी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ेगी और कॉस्ट रिड्यूस होगी। This is a very important. Just like a पहले आप हंड्रेड यूनिट बनाते थे, अब आप वन थाउजेंड यूनिट बनाने के, तो जो जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है, आपकी सर्विस कॉस्ट है, वो आपकी रिड्यूस होगी क्योंकि इसमें लार्ज क्वांटिटी में आपका बन रहा है। ठीक है, बात करें कंपेरेटिव एडवांटेज की तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बात आ, होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल बहुत सारी कंपनियाँ क्या करती है कि जहाँ पे labours, powers and raw materials available है वहाँ पे अपने अपनी कंपनी को आ, मतलब इस्टेब्लिश करती है। जैसे फॉर एग्जांपल बहुत सारी कंपनियाँ बाहर की यूनाइटेड स्टेट की इंडिया में आके अपनी कंपनी को खोलती है, क्योंकि यहाँ पे लेबर सस्ती मिल जाएगी, ठीक है। और रॉ मटेरियल्स की बात करें तो जहाँ पे रॉ मटेरियल्स कंपेरेटिव एडवांटेज है वहाँ पे जाएगी, ठीक है। सोर्सेज जो नेचुरल अवेलेबल है वहाँ पे वो एक बेनिफिट होता है। तो कंपेरेटिव एडवांटेज की बात करें तो जो मैन्युफैक्चरिंग में और सर्विस देने में, ठीक है, जो आपकी एक्सपेंसेस लगते हैं उनको रिड्यूस करने के लिए भी international market में एंटर करते हैं लोग, तो ये भी एक इम्पोर्टेंट है, ठीक है। <clears throat> आगे आगे की तरफ बढ़ते हैं तो diversification to reduce the business risk. अब अब यहाँ पे बात करें जैसे फॉर एग्जांपल आपका कोई ऐसा प्रोडक्ट है कोल्ड ड्रिंक टाइप का, तो ये जो क्या होता क्या है कि ये डाइवर्सिफाई अगर कर देते हो आप international market में अपने प्रोडक्ट को, तो आपकी बिजनेस रिस्क है वो रिड्यूस हो जाती है। वो कैसे होगी? फॉर एग्जांपल हम कोई कोल्ड ड्रिंक बना रहे हैं इंडिया में, तो जब यहाँ पे आ, समर टाइम आएगा तो कोल्ड ड्रिंक आपकी सही चलेगी, लेकिन विंटर के टाइम पे थोड़ी सी उसकी आ, उसकी जो डिमांड है कम हो जाएगी। तो इस टाइप पे क्या होगा कि अगर हम इसको प्रोडक्ट को डाइवर्सिफाई कर दें, जहाँ पे जैसे हमारे यहाँ पे गर्मी है उस टाइम कहीं सर्दी होती तो उस प्रकार से यहाँ अगर सर्दी आ गई तो बाहर की कंट्री में गर्मी आ जाए, तो वहाँ पे डाइवर्सिफाई market में क्या होगा कि आपका यहाँ अगर प्रोडक्ट की डिमांड कम हो गई तो फिर वहाँ पे हो जाएगी, ठीक है। जैसे साउथ अफ्रीका में हो गया तो वहाँ पे बहुत चलेगा आपका क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी है, ठीक है। तो ये भी एक आपका diversification to reduce the business risk, ये रिस्क रिस्क को रिड्यूस करता है क्योंकि आपने अपने प्रोडक्ट को डाइवर्सिफाई कर दिया अदर कंट्री में। अगर आपका प्रोडक्ट यहाँ पे decline मोड में चल रहा है ड्यू टू the climate, ठीक है। अब बात करें कंट्रोल इन्फ्लेशन एंड प्राइस, यहाँ पे बात आती है इंपोर्ट की। अगर इंडिया में किसी चीज़ की कमी हो गई है, मतलब supply of goods is very low and demand बढ़ गई है, तो क्या होगा, उसकी प्राइसेस बहुत हाई हो जाएंगी। फॉर एग्जांपल प्याज की बात करें, हर साल प्याज की सप्लाई एक टाइम ऐसा आता है कि वहाँ पे प्याज हमारे ख़त्म हो जाते हैं तो उसमें प्राइसेस बढ़ जाते हैं। तो फिर ये एक ऑप्शन होता है हमारे पास गवर्नमेंट के पास कि वो on several occasion government permit to import to increase supply. फिर गवर्नमेंट क्या करती है, इंपोर्ट्स को परमिट कर देती है कि आप इंपोर्ट कर लो इसको ताकि सप्लाई बढ़ जाए और प्राइसेस कंट्रोल हो जाए। तो ये भी एक international market का बेनिफिट है, जब भी किसी चीज़ की कमी होती है और जो इन्फ्लेशन जब बढ़ जाता है तो ये एक बेस्ट वे है कि आप उसको इंपोर्ट कर लो ताकि सप्लाई फिर से उसको बैलेंस करके उसके प्राइसेस को बढ़ने से रोक दें। अगर काउंटर कंपटीशन की बात करें तो जब भी आपका प्रोडक्ट आप किसी कंट्री में प्रोडक्ट को लॉन्च कर रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पे भी कई सारे कॉम्पिटिटर्स होते हैं, ठीक है। आप आप अगर domestic market में अपना प्रोडक्ट चला रहे हो तो आपको लगेगा कि यहाँ पे कई सारे कॉम्पिटिटर कॉम्पिटिटर आ चुके हैं तो आप फिर आपका ये बेस्ट होगा कि आप अपने प्रोडक्ट को इंटरनेशनलाइज करो सो that कि आपकी जो रिस्क है वो थोड़ी कम हो जाए। ठीक है तो कुछ स्टेप्स होते हैं कि हम अपने कंपटीटर्स को कैसे आइडेंटिफाई करें तो ये कुछ स्टेप्स हैं which which we need to follow. Make competitive analysis, ठीक है, आपके प्रोडक्ट में और जो आपका कंपटीटर उसके प्रोडक्ट को कंपिटिटिवनेस क्या है उसको एनालिसिस करना है। ठीक है, compare your competitors to offer to yours, ठीक है, जो कंपटीटर है उसको मतलब आपके प्रोडक्ट्स के जो वेराइटीज़ है उनमें और उनमें क्या डिफरेंस है, इन चीज़ों को हमें एनालिसिस करना है। हम ट्राई करेंगे कि हमारा प्रोडक्ट उनसे बेटर हो, ठीक है। सॉल्व रियल कस्टमर प्रॉब्लम, हम कस्टमर से जाके हमारा फीडबैक वाला जो ऑप्शन है वो यूज़ करेंगे सर, ताकि हम कस्टमर की एक्चुअल रिक्वायरमेंट को समझ पाएँ। Know know who are your customer, customer को हम आइडेंटिफाई करेंगे, हमारे कस्टमर का सेगमेंटाइजेशन करेंगे कि किस टाइप के कस्टमर है हमारे, ठीक है, उस टाइप से हम प्रोडक्ट की क्वालिटी को इम्प्रूव करेंगे। तो ये सारी चीज़ें काउंटर कॉम्पिटिशन्स जो होते हैं आपके प्रोडक्ट के, उससे आपकी बिजनेस रिस्क को दूर करते हैं, ठीक है। स्ट्रेटजिक विज़न भी होता है, तो स्ट्रेटजिक विज़न की अगर बात करें कि बहुत सारी कंपनियों का विज़न होता है कि वो अपने प्रोडक्ट को डेफिनेटली international market में लाएगी, तो वो भी एक अच्छा बेनिफिट होता है कि जब आप international market में जाते हो तो फिर आपका प्रोडक्ट का <clears throat> सेलिंग बढ़ जाती है। ओके, इसके अलावा आपकी आपका international market में शेयर हो जाता है, कई सारे बेनिफिट मिलते हैं। तो ठीक है, तो exporting offer the prospect of new market, ठीक है, एक्सपोर्ट करने पर आपको क्या मिलता है कि न्यू प्रोस्पेक्ट market ऑफर होता है, मोर सेल सेल आपकी बढ़ती है, बेटर प्रॉफिट होते हैं, ठीक है, ग्रेटर स्प्रेड ऑफ कस्टमर, बहुत सारे लोगों तक आपका प्रोडक्ट जाता है। तो इससे क्या होगा कि आपकी कंपनी की अवेयरनेस बाहर तक जाएगी, आपकी प्रोडक्ट की अवेयरनेस बाहर तक जाएगी, तो ये कि आपका ये भी एक बेनिफिट है इससे international market में। एक एक clear strategy make it much more likely you will succeed. Your export strategy should be based on the assessment of your own positions and research into promising the opportunity. ठीक है, तो ये स्ट्रेटेजिक विजन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आज हमने इस सेशन में यही जाना कि international market में इंटर करने के रीजंस क्या है, हमें क्यों अपने प्रोडक्ट को international market में उतारना चाहिए। So guys, thank you for watching the session, have a nice day.